श्री संजीव शर्मा जी ने कमेंट करके मुझे लिखा है, सर मैं पिछले छह महीनों से यूट्यूब से और ब्लॉगिंग से कमाई करने की कोशिश कर रहा हूं, पर इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पर गूगल एडसेंस के जरिए ही कमाई होती है, पर इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पर गूगल एडसेंस चालू करवाने के लिए इतनी मुश्किल मुश्किल कंडीशंस लगाकर रखी गई हैं कि चार छह महीने तक मेहनत करने के बाद पता चलता है कि या तो गूगल एडसेंस चालू ही नहीं हुआ, और अगर चालू हो भी गया तो कमाई इतनी कम होती है कि आदमी सोचता रह जाता है कि फालतू में ही अपना टाइम वेस्ट किया। तो संजीव सर, आप अपने वीडियोस में ये क्लेम करते रहते हैं कि आप बिना पैसा लगाए कमाई कराने वाले ऐसे बिल्कुल नए नए तरीके बताते हैं, तो क्या आप आज मुझे ये बता सकते हैं कि गूगल एडसेंस का कोई ऑल्टरनेटिव है क्या, जिसके जरिए हम ब्लॉगिंग पर ही पहले ही दिन से विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट लगाकर कमाई शुरू कर सकें? आखिर हम इस गूगल एडसेंस के भरोसे कब तक बैठे रहेंगे यार? श्री संजीव शर्मा जी, मुझे ये आपको ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि अब गूगल एडसेंस का एक ऑल्टरनेटिव या कहें कि कंपटीशन कंपनी आ गई है, जो किसी भी नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर पहले ही दिन से हजारों विज्ञापन लगा देती है। जी हां, पहले ही दिन से सैकड़ों हजारों विज्ञापन लगा देती है ये गूगल एडसेंस की कंपटीशन वाली कंपनी, और वो विज्ञापन भी बड़ी-बड़ी कंपनियों के होते हैं। और आपके सिर्फ एक घंटे पुराने, जी हां, सिर्फ एक घंटे पुराने बने हुए ब्लॉगर के प्लेटफॉर्म पर और पहले ही दिन से आपकी कमाई शुरू हो जाती है। तो मैं आज के वीडियो में ब्लॉगर अकाउंट के जरिए पहले ही दिन से कमाई करना सिखाऊंगा दोस्तों आप सबको। फिर चाहे आप बहुत कम पढ़े लिखे हैं, आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, कोई जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, या किसी कारण से अभी खाली बैठे हैं, तो आप सभी अब दुनिया के दूसरे लाखों लोगों की तरह ही बिना कोई आर्टिकल लिखे, जी हां, बिना कोई आर्टिकल लिखे ब्लॉगर अकाउंट से कमाई शुरू कर सकेंगे, पहले ही दिन से शुरू कर सकेंगे। ठीक है, क्योंकि अब गूगल एडसेंस का कंपटीशन आ गया है तो वो कमाई करवाएगा, अब गूगल एडसेंस की कोई जरूरत ही नहीं है। पूरी जानकारी पाने के लिए आप अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है sanjiv kumar jindal। मैं पिछले 28 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से मैं आप सबके लिए part time job, full time job, work from home और फ्रीलांसिंग से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। और एक रुपया तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों, मैं आप में से किसी की भी जेब से एक पैसा भी कहीं खर्च या इन्वेस्ट नहीं होने देता हूं। तो दोस्तों, मैं पहले आपको यह बताता हूं कि मैं आज के वीडियो में आपको क्या-क्या सिखाऊंगा और फिर इसी वीडियो में आगे चलकर वो सब पूरी बारीकी से प्रैक्टिकली सिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको सिर्फ दो मिनट्स में 100% फ्री में एक नया ब्लॉगर अकाउंट खोलना सिखाऊंगा। ठीक है, आपके मोबाइल फोन पर ही हो जाएगा, आपको कोई डोमेन वगैरह भी नहीं खरीदना पड़ेगा, सब कुछ सारी उम्र फ्री में मिल जाएगा आपको। और जिनको नहीं पता है मैं बता दूं, ये जो ब्लॉगर का अकाउंट बनता है ये एक तरह की फ्री वेबसाइट ही होती है जो सिर्फ 2-3 मिनट्स के अंदर बन जाती है, गूगल के एक प्लेटफॉर्म पर ही बनती है। मैं बना सिखाऊंगा अभी। उसके बाद मैं आपको गूगल एडसेंस की एक कॉम्पिटिटर कंपनी की वेबसाइट पर लेकर चलूंगा जिसका नाम है adsterra। ठीक है, इस पर 100% फ्री में और 2 मिनट्स में रजिस्ट्रेशन करना सिखाऊंगा।
और उसके बाद मैं फिर इसी adsterra साइट से अलग-अलग साइजेस की, जी हाँ, इसमें साइजेस के हिसाब से सैकड़ों विज्ञापन होते हैं, हजारों विज्ञापन होते हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनियों ने डाले होते हैं और ये बोला होता है इस साइट से, भैया किसी भी ब्लॉगर या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारे ये विज्ञापन डलवा दो ताकि उनकी पब्लिसिटी हो, ठीक है। तो मैं आपको यही वाले सैकड़ों हजारों विज्ञापन वहां से निकालकर आपके नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर डालना सिखाऊंगा प्रैक्टिकली। और दोस्तों मजे की बात यह है कि आप खुद ही यहां से जितने मर्जी विज्ञापन निकालकर अपने सिर्फ एक घंटे पुराने ब्लॉगर अकाउंट पर डाल सकते हैं और तुरंत कमाई शुरू कर सकते हैं। यह सब कैसे करना है पूरी बारीकी से सिखाऊंगा मैं आज के वीडियो में आपको। और आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में डालने के लिए आर्टिकल्स आपको दिलवाऊंगा chat gpt नाम की एक साइट से। 500 से ज्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक्स मैंने आपके लिए निकलवा कर एक साइट पर डलवा दिए हैं। बस वहां से एक एक करके टॉपिक को कॉपी करो, chat gpt साइट पर डालो और कॉपीराइट फ्री में आर्टिकल्स निकलवा लो, ठीक है, और अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर डाल दो। और adsterra साइट से सैकड़ों विज्ञापन भी निकालकर हाथों हाथ लगा दो अपने इस नए बने हुए ब्लॉगर के अकाउंट पर जिसमें आपने आर्टिकल लगाए हैं, ठीक है, और पहले ही दिन से कमाई शुरू और आपकी सारी कमाई सुरक्षित तरीके से आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगी। कैसे पहुंचेगी ये भी दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, मैं आज पूरी बारीकी के साथ जैसे एक बच्चे का हाथ पकड़कर सिखाते हैं ठीक वैसे ही सब कुछ सिखाऊंगा आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं।
अब दोस्तों ये रहा मेरे laptop का स्क्रीन। सारा कुछ जो मैं आज आपको अपने laptop पर दिखाऊंगा आप अपने मोबाइल फोन पर भी कर पाएंगे। मैं अभी आपको ले जाकर प्रैक्टिकली अपने मोबाइल फोन पर भी दिखाऊंगा। सबसे पहले सिर्फ आधे मिनट के अंदर ब्लॉगर का एक नया अकाउंट बनाकर आज ही से कमाई शुरू करवाता हूं। मैंने blogger डॉट कॉम साइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। क्लिक करते ही इस तरह से आपके laptop, डेस्कटॉप या मोबाइल फोन पर खुल जाएगी। अब देखिए जहां लिखा है create your own blog, click करेंगे। ऐसा करते ही आप अपने laptop या मोबाइल फोन के उस सेक्शन में ऑटोमेटिकली blogger डॉट कॉम साइट द्वारा भेज दिए जाएंगे, जहां पर आपको सारे अपने जीमेल आईडीज दिखेंगे, ठीक है। वहां से किसी भी एक जीमेल आईडी पर क्लिक करके यहाँ रजिस्ट्रेशन हो जाता है। उसके बाद ये छोटी सी एक येलो रंग की विंडो खुलती है। इसका भारत में या एशिया में कोई अर्थ नहीं है, बस इसको यहां से बंद कर दीजिए और भूल जाइए। अब यहां पर आपने जो अपना नया ब्लॉगर का अकाउंट बनाया है उसका एक नाम आपने रखना है, ठीक है, टाइटल जिसको हम कहते हैं, ठीक है। मैं जो नाम रखूंगा वो आपने नहीं रखना है, ठीक है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं कि टाइटल कैसा रखना है, क्योंकि हम यहां पर पैसा कमाने से रिलेटेड आर्टिकल्स बनाकर डालने वाले हैं जो chat gpt नाम की साइट फ्री में हमें बनाकर देगी, ठीक है। तो कमाई से रिलेटेड कोई टाइटल रख लेना, जो मैं रखूंगा वो मत रखना, क्योंकि अगर सबने वही टाइटल रख लिया तो फिर आपका ये अकाउंट बैन हो सकता है ब्लॉगर के द्वारा, ठीक है। मैंने रख लिया नाम रियल मनी और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों ये ब्लॉगर साइट आपको 100% फ्री में एक ऐसा नाम देती है जो 100% फ्री रहता है सारी उम्र, कभी भी आपको ये खरीदना नहीं पड़ता है। इसको हम टेक्निकली कहते हैं डोमेन, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो आपको ये खरीदवाना चाहते हैं, यानी वो आपको ये बेचना चाहते हैं किसी तरीके से, लेकिन मैं आपको कुछ भी बेचने की कोशिश नहीं करता हूं, मैं आपको फ्री का जुगाड़ बता रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर जो आप नाम अपना रखेंगे ये आपका ब्लॉगर अकाउंट का एक नाम होगा जिसको आप किसी के भी साथ शेयर कर सकते हैं, कह सकते हैं कि ये आपका ब्लॉगर का अकाउंट है, ठीक है। मैंने यहाँ एक नाम रख लिया, मैंने देखिए नाम रखा रियल मनी, ठीक है, जो मेरा टाइटल था, ओके। इस बार इसमें स्पेस नहीं होना चाहिए, लेकिन ये दिखा रहा है कि भैया ये नाम तो किसी और ने ले लिया है। अब मैं यहां पर कुछ नंबर्स डाल दूंगा, ठीक है, फाइव सिक्स डाला। अब ये दिखा रहा है कि ये अवेलेबल है, ओके। इसी तरह से आप चूज कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब यहां पर पूछ रहा है डिस्प्ले नेम क्या रखना चाहते हो, यहां पर भी हम वही रख लेंगे रियल मनी। आप कुछ और रखिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूं। फिनिश पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहां पहुंच जाएंगे, ये विंडो दोबारा दिखेगी, यहां से बंद कर देंगे। अब हमारा ये जो ब्लॉगर का अकाउंट बनने वाला है जिस पर पूरी दुनिया से पैसा कमाने की इच्छा रखने वाले लोग आएंगे, दो सौ से ज्यादा मुल्क हैं जिनमें अरबों लोग रहते हैं जो पैसा कमाना चाहते हैं, वो ब्लॉगर के आपके अकाउंट पर आएंगे, क्योंकि ये नाम ही इस तरीके का होगा आपका कि जिसमें पैसा कमाने के आप ऑप्शन देंगे लोगों को। तो वो आपने उसकी एक थीम बना लेनी है इस अपने ब्लॉगर अकाउंट की। वो थीम कैसे बनेगी देख लीजिए दोस्तों। ये एक तरह की आपकी हंड्रेड परसेंट फ्री की साइट बन रही है ब्लॉगर के ऊपर, ठीक है। अब लेफ्ट में जो ये सेक्शन है जहां थीम लिखा है क्लिक करेंगे, अब ये पेज खुल जाएगा। अब यहां पर बहुत सारी थीम्स ऑटोमेटिकली इस साइट ने आपको दे रखी है, कुछ भी चूज कर लो। मेरे स्टाफ ने रिसर्च कर कर कुछ थीम्स ऐसी निकाली हैं इन दर्जनों थीम्स में से जो आपके इस पैसा कमवाने वाले ब्लॉगर अकाउंट के लिए बिल्कुल फिट बैठेंगी, ओके। अब वो जो थीम्स के नाम है वो इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कहीं नोट कर सकते हैं, ओके। इनमें से एक थीम मैंने चूज कर ली, देखिए लिखा हुआ सिंपल ब्लॉग, ये सेलेक्ट हो गई। अब अप्लाई कर दूंगा, अब गॉट इट पर क्लिक कर दूंगा। अब हमारी ये थीम सेलेक्ट हो गई, लेकिन हमें अभी इसकी सेटिंग्स करनी है ताकि ये बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से गूगल सर्च की रैंकिंग में ऊपर आए और सुंदर भी लगे, ठीक है। अब वो सेटिंग्स देख लीजिए, सबसे ऊपर टॉप पर चला जाऊंगा। अब देखिए जहां लिखा है कस्टमाइज, यहां क्लिक करूंगा, यहां ड्रॉप डाउन बटन पर सबसे पहले हम इसकी मोबाइल सेटिंग करेंगे ताकि अगर ये आपका ब्लॉगर का अकाउंट कोई भी अपने मोबाइल फोन पर खोले तो उसको ठीक तरीके से दिखाई दे, ओके। उसके लिए सेटिंग करना आवश्यक है। उसके बाद ये छोटी सी विंडो खुलेगी। अब देखिए जहां डेस्कटॉप लिखा है यहां क्लिक करना। आप सोचेंगे क्यों, देखिए हम ये चाहते हैं कि जो ये ब्लॉगर का आपका अकाउंट बन रहा है ब्लॉगर साइट के ऊपर, ये डेस्कटॉप मोड में किसी को भी उसके मोबाइल फोन पर दिखे, समझ गए, इसीलिए डेस्कटॉप पर क्लिक कर दिया और सेव पर क्लिक कर दिया। तो आपके इस ब्लॉगर अकाउंट को मोबाइल फोन पर दिखाने का जुगाड़ सेट हो गया। अब हम इसको और ज्यादा कस्टमाइज करेंगे यहां से। अब आपके सामने ये पेज खुलेगा, लेफ्ट में आएंगे यहां पर तो नीचे आएंगे तो आप देखेंगे लेआउट का एक सेक्शन है, ठीक है। यहां से हम अपने इस ब्लॉगर अकाउंट की लेआउट्स बदलेंगे, उन्हें ठीक तरीके से बनाएंगे, वो कैसे देख लीजिए।
लेआउट पर क्लिक करते ही आपके सामने बॉडी लेआउट और फुटर लेआउट ये खुलेंगे, ठीक है। जो बॉडी लेआउट है उसका आपने पहले से दूसरा लेना है, यहां क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद फुटर लेआउट पर आपने यहां से तीसरा ले लेना है, ठीक है। अब हमारा ये जो ब्लॉगर का अकाउंट बनने वाला है इसकी लंबाई चौड़ाई, लेंथ और विड्थ हमने डिसाइड करनी है ताकि ये ठीक तरीके से किसी को भी उनके डेस्कटॉप या मोबाइल फोन पर दिखे, तभी तो ज्यादा से ज्यादा चलेगा और आप कमाई भी करेंगे, ठीक है। अब उसके लिए जहां लिखा है एडजस्ट विड्थ, यहां क्लिक करेंगे। एडजस्ट विड्थ पर क्लिक करते ही दो सेक्शन खुलेंगे, एंटायर ब्लॉक और राइट साइड बार, ठीक है। यहां पर जहां एंटायर ब्लॉक है 860 की जगह हमें कर देना है 1130 और जहां पर यह लिखा है 260 ये हमने कर देना है 340 और ये यहां से होगा। उसके बाद यहीं पर कहीं हम बाहर क्लिक कर देंगे एक बार और उसके बाद आप देख सकते हैं यहां पर ये सेव का बटन है, यहां क्लिक करेंगे। अब ये सेव हो गया हमारी सेटिंग, यानी हमारा ये जो ब्लॉग है इसकी लंबाई चौड़ाई सेट हो गई, जो ठीक है, परफेक्ट है। तो दोस्तों हमारा ये ब्लॉगर का अकाउंट खुल गया 100% फ्री में, जिसके अंदर कोई डोमेन नहीं लेना पड़ा आपको, ना आपको कोई होस्टिंग खरीदनी पड़ी। एक तरह से आपकी एक वेबसाइट गूगल के इस ब्लॉगर प्लेटफॉर्म के ऊपर बन रही है, ठीक है। एक तरह की वेबसाइट है जिसका आपको ना कभी जिंदगी में डोमेन खरीदना है ना होस्टिंग खरीदनी है। अब यहां पर हमें जो विज्ञापन लेकर आने हैं जो आज ही से लग जाएंगे, पहले ही दिन से आधे घंटे के अंदर आपको कमाई करके देना शुरू कर देंगे ब्लॉगर के ऊपर, वो कैसे होगा वो हम एक और साइट पे जाके रजिस्टर करेंगे और उस साइट के जरिए, वो एक तरह से गूगल एडसेंस जैसी साइट है जैसे थोड़ी देर पहले बताया था, और वहां से हम विज्ञापन एडवर्टीजमेंट्स लेकर आएंगे तुरंत और यहां पर अपने नए बने हुए इस ब्लॉगर अकाउंट पर लगाएंगे, ठीक है। पहले आपको वो दिखाऊंगा कैसे करना है और उसके बाद आपको ये भी दिखाऊंगा कि ये जो आपका नया बना हुआ ब्लॉगर का अकाउंट है इसमें कमाई करने से रिलेटेड आर्टिकल्स फ्री में, कॉपीराइट फ्री कैसे आपको chat gpt से निकालने हैं, वो भी 100% फ्री की साइट है, ठीक है। तो चलिए पहले मैं आपको एक साइट पर लेकर चलता हूं, वहां से हम जो फ्री के विज्ञापन है वो लेकर आएंगे और यहां लगाएंगे। लेकिन ऐसा करने से पहले इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर ही थोड़ी सी एक दो और सेटिंग्स करनी है, वो देख लीजिए। उसके लिए सबसे ऊपर जहां बैक का बटन है क्लिक करूंगा। अब साइड बार आ जाएगा, यहां पर लेआउट पर एक बार फिर से क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ये पेज खुल जाएगा। थोड़ा सा नीचे आएंगे, आप देख सकते हैं लिखा हुआ साइड बार राइट वन, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ करके ये आपको बहुत सारे कुछ सेक्शंस मिलेंगे। टेक्निकली इन्हें कहते हैं विजिट्स, ठीक है। इन्हें हमें हटा देना है, ठीक है। बेसिकली ये इसलिए बनाए गए हैं कि यहां पर हमें अपने विज्ञापन लगाने हैं जो हम आपको लगाकर दिखाएंगे ताकि आप तुरंत कमाई कर सकें। आप देखते चले जाइए कैसे। सबसे पहले इन्हें रिमूव कर देना और इन्हीं की जगह विज्ञापन लगेंगे, ठीक है। मैं एडिट पर क्लिक करके आपको एक रिमूव करके दिखा देता हूं। क्लिक करते ही विंडो खुलेगी, रिमूव कर देंगे, ओके कर देंगे। अब देखिए हट गया। अब मैं एक और रिमूव करके दिखा देता हूं आपको जल्दी से, ये भी हट गया। इसी तरह से सारे हटा देता हूं। तो मैंने ये सारे यहां से जो विजिट्स थे या सेक्शंस थे हटा दिए। अब हम उस साइट पर चलेंगे जहां से हमें तुरंत लगाने के लिए विज्ञापन मिल जाएंगे, जो हम आज ही यहां पर लगाएंगे और आज ही से कमाई शुरू करेंगे, ताकि आप अपनी आंखों से देख सकें किस तरीके से अभी तक आप बेवकूफ बनते रहे, ब्लॉगर का अकाउंट बनाया नहीं बनाया, और आप कई महीनों, हफ्तों और सालों तक वेट करते रहे, आप कमाई करेंगे।
यहाँ तुरंत एक घंटे के अंदर शुरू होगी, ठीक है। अब वो विज्ञापन आपको गूगल एडसेंस की बजाय एक और प्लेटफॉर्म से मिलेंगे। यानी कहने का मतलब यह है कि ये जो गूगल की अभी तक दादागिरी थी कि भाई गूगल के ही आपको विज्ञापन लगाने हैं गूगल एडसेंस के, वो आज खत्म होती है, ठीक है। अब हम एक और प्लेटफॉर्म पर चलेंगे और इस गूगल के ही प्लेटफॉर्म जिसका नाम है ब्लॉगर, यहाँ पर वो विज्ञापन लगाकर जो गूगल के नहीं है कमाई करेंगे तुरंत। वो देखिए कैसे होता है, वो एक और प्लेटफॉर्म है, फ्री का है, चलिए वहां लेके चलता हूं। अब दोस्तों आपके स्क्रीन पर एक साइट खुली हुई है, मैंने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, ठीक है। आप इस पेज तक ये जो लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है क्लिक करके पहुंचेंगे। आप इस साइट के होम पेज पर नहीं पहुंचते हैं, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर 100% फ्री में कैसे सिर्फ आधे मिनट में आपका एक रजिस्ट्रेशन हो जाता है। आप यहाँ से विज्ञापन निकाल कर ले जाते हैं, ब्लॉगर के अपने नए बने हुए अकाउंट पर डालते हैं और तुरंत कमाई शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर बहुत ज्यादा पैसे मिलते हैं, ठीक है। पे आउट रेगुलरली मिलता है और इनके जो विज्ञापन है वो हर सेक्शन के हैं और ब्राउजर फ्रेंडली है, ठीक है। और इनका एक पार्टनर केयर प्रोग्राम भी है और इसके अलावा आप चाहें तो इस पर्टिकुलर साइट के जरिए रेफरल से भी कमाई करते हैं, ठीक है। वो भी आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके दिखा देता हूं। सबसे पहले अपना एक जीमेल आईडी डाल देंगे, अपना पूरा नाम यहाँ डाल देंगे, ठीक है। उसके नीचे आपने अपना एक यूजर नेम बनाकर कोई डाल देना होता है, ठीक है। पहले मैं ये दोनों भर के फिर यूजर नेम डालना सिखाता हूं। यहां पर आपने जो यूजर नेम डालना होता है वो इस तरीके का कि वो 3 से 20 कैरेक्टर्स तक का हो और अगर पहले से किसी ने ले रखा है तो ये आपको बता देता है भैया है इसमें चेंज कर लो, ठीक है। मैं कुछ डाल के देख लेता हूं, ठीक है। तो मैंने ये डाला, इसने दिखा दिया कि भैया पहले किसी ने नहीं ले रखा है, नहीं तो यहां पर ये ऑब्जेक्शन लगा देता है। अब यहां आपने 8 कैरेक्टर्स का एक पासवर्ड सोचकर बनाकर रख लेना है। आप चाहें तो इस आई को ओपन करके देख भी सकते हैं कि क्या लिख रहे हैं। अब दोस्तों ये साइट आपसे ये चाहती है कि आप अपने किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का प्रोफाइल का लिंक यहां लगा दें या नाम यहां लगा दें, ठीक है। अब देखिए बहुत सारी चीजें हैं जो आप लगा सकते हैं। फेसबुक आपका होगा, व्हाट्सएप नंबर होगा, ठीक है, या और नीचे आ जाते हैं तो ट्विटर भी हो सकता है, ठीक है। तो बस मैंने फेसबुक पर क्लिक किया तो देखिए एक और विंडो खुल गई। मैंने यहां सिर्फ अपने फेसबुक अकाउंट का नाम डाल देना है, ठीक है। तो मैंने ये डाल दिया, बात खत्म हो गई, ओके। अब उसके बाद मेन मुद्दे की चीज आ गई कि आप यहां से जो भी कमाई करेंगे वो लेकर कैसे जाएंगे, यानी आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में कैसे पहुंचेगा। एक तो सीधे सीधे है बैंक ट्रांसफर, ठीक है, लेकिन ये हमने चेक किया है कि अगर आप बैंक ट्रांसफर करवाना चाहते हैं तो थ्रेशोल्ड हाई है। इसका मतलब क्या है वो आगे चलकर बताऊंगा। पेपाल एक ऐसा तरीका है जिसके अंदर अगर आपकी थोड़ी बहुत भी कमाई हो जाएगी इस साइट के जरिए, जो आप विज्ञापन से कमाएंगे ब्लॉगर के जरिए, तो वो आपके अकाउंट में पहुंच जाएगी। अगर आप बैंक ट्रांसफर चाहेंगे सीधे, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको ज्यादा पेमेंट ही निकाल कर ले जानी होगी। पेपाल का अकाउंट 2 मिनट में बनता है, मैं भी आपको दिखाऊंगा उसकी डिटेल्स कैसे क्या, क्या करना है। फिलहाल बस ये ऐड कर लीजिए और उसके बाद यहां पर टिक कर दीजिए, साइन अप कर लीजिए। एक विंडो खुलेगी, यहां से बंद कर दीजिए। अब हमने यहां पर जो भी अपनी जीमेल आईडी डाली थी वो ये कंफर्म करेंगे, ठीक है। अब उसके लिए हम अपने जीमेल पे चले जाएंगे। इस साइट के जरिए कंफर्मेशन ईमेल आने में 2-3-4 मिनट लग सकते हैं। तो मेरे पास ईमेल आ गई 2-4 मिनट के अंदर, इसी तरह से आपके पास आ जाएगी, ये इस तरह से खुल जाएगी। उसके बाद नीचे आके कंफर्म ईमेल पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये छोटी सी विंडो खुलेगी, आपको कुछ भी नहीं करना है, ये अपने आप लोड होता है। 2-4 सेकंड के अंदर ये आपको यहां ले आएगी। अब यहां पर आपकी कहानी आगे शुरू होगी, जहां आप पहले छोड़ा है वो छोड़ा है इस साइट को, ठीक है। यहां पर आपने दोबारा से अपना यूजर नेम या ईमेल आईडी डाल देना है जो आपने कहीं नोट किया होगा। आठ कैरेक्टर का वही पासवर्ड डाल देना है जो आपने पिछले सेक्शन में इसी साइट पर रजिस्ट्रेशन करते हुए डाला था। मैं डाल देता हूं। आपने पासवर्ड ठीक डाला कि नहीं, इस आई पर क्लिक करके आप देख सकते हैं और उसके बाद लॉगिन कर लेंगे। बस हमारा इस साइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन हो गया दो मिनट के अंदर 100% फ्री में। अब आपने जो अपनी 100% फ्री की एक ब्लॉगर का अकाउंट या साइट बनाई है ब्लॉगर के प्लेटफॉर्म के ऊपर, ठीक है, उसको हमने इस विज्ञापन से कमाई कराने वाली साइट के अंदर ऐड करना है और उसके बाद इस साइट के ऊपर डले हुए सैकड़ों हजारों कंपनियों के विज्ञापनों को निकालकर अपने नए बने हुए ब्लॉगर के अकाउंट में डालना है और तुरंत एक आधे घंटे के अंदर कमाई करनी है, हफ्तों दिनों तक या महीनों तक इंतजार नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपने ब्लॉगर के नए बने हुए अकाउंट को यहां पर ऐड करेंगे। उसके लिए देखिए दो ऑप्शन है, ऊपर ऐड वेबसाइट का या नीचे ऐड वेबसाइट का, देखिए, ठीक है। तो कहीं पर भी क्लिक कर देते हैं, मैंने नीचे कर दिया। उसके बाद ये छोटी सी एक विंडो खुलेगी, आपका जो ब्लॉगर का नया अकाउंट बना है उसका यूआरएल आपने यहां डाल देना है। वो कैसे निकलता है मैं ब्लॉगर के अकाउंट पर ले जाकर दिखा देता हूं। ये देखिए ब्लॉगर का अकाउंट था, यहीं से मैं गया था। आपको ये जो नई एक साइट आई है जहां से आप गूगल एडसेंस की तरह ही विज्ञापन लगा सकते हैं, एक तरह का कंपटीशन है ये गूगल एडसेंस को, जो हमें कई कई दिनों हफ्तों महीनों तक तरसाता है विज्ञापन डालने के लिए, तुरंत दे रहा था, ठीक है। खैर अब मैं वापस आपको ब्लॉगर के अकाउंट पर ले आया और आप दिखाता हूं आपको यूआरएल कहां है। देखिए लेफ्ट में जो सेक्शन है नीचे आ जाएंगे जहां लिखा है व्यू ब्लॉग, क्लिक करेंगे। अब ऐसा करते ही सबसे ऊपर सर्च बार में आपको जो दिखेगा ये आपका यूआरएल है। मैंने यहां से कॉपी कर लिया। अब मैं वापस उसी साइट पर आ गया और यहां डाल दिया। अब यहां से हमने जो भी अपना ये नया ब्लॉगर का अकाउंट बनाया उसकी कैटेगरी चूज करनी है। देखिए ब्लॉगर पूरी दुनिया के 200 मुल्कों में अरबों लोग, करोड़ों नहीं, रोज पढ़ते हैं, ठीक है। तो आपने कैटेगरी अगर ठीक चूज नहीं की तो आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर, प्लेटफॉर्म पर ट्रैफिक नहीं आएगा, ठीक है। तो यहां से आपने वो कैटेगरी ले लेनी है, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो यहां पर हम ये सोशल ले लेंगे, हमने चेक किया है ये जो कमाई करने वाले साधन हमने अपने इस ब्लॉगर के अकाउंट पर लोगों को डालकर लुभाना है कि भैया आइए हमारे ब्लॉगर के अकाउंट पर और छत्तीस तरीकों से कमाई करने के तरीके सीख लीजिए फ्री के अंदर, ठीक है। तो वो इसके अंदर सबसे ज्यादा दिखते हैं इस सेक्शन के अंदर। अब दोस्तों यहां पर लिख रहा है अवेलेबल एड यूनिट्स, यानी कि इस नई साइट के ऊपर जो गूगल एडसेंस का कंपटीशन है, यहां पर सबसे ज्यादा विज्ञापन किस सेक्शन के अंदर है ये हमने चेक कर लिया, वो इसके अंदर है, ठीक है। तो ये ले लेना है 300 बाई 250 पीएक्स, ओके। उसके बाद नीचे आ जाएंगे, ऐड पर क्लिक करेंगे। आप देखिए यहाँ लिखा हुआ है आपकी जो साइट है इसको अप्रूवल के लिए भेज दिया गया है, आपके पास एक ईमेल आएगी। जैसे ही आपका ब्लॉगर अकाउंट अप्रूव हो जाएगा इस साइट के द्वारा आप विज्ञापन लगा सकेंगे। ये तुरंत ही हो जाता है दोस्तों, कुछ ही मिनट्स के अंदर, ठीक है। ये नहीं कि आपको एक घंटा भी इंतजार करना है, नहीं होता, हमने चेक किया है। गॉट it पर क्लिक करेंगे। बस दोस्तों हमने कहा था कि आपको दस बीस मिनट लगेंगे, ये एक मिनट के अंदर अंदर अप्रूव हो गया नया आपकी आंखों के सामने रिकॉर्डिंग के दौरान ही। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ आ गया अप्रूव्ड, ओके।
अब दोस्तों हमने अभी थोड़ी देर पहले जो अपना एक साइज सेलेक्ट किया था, याद है, ठीक है, उसका एक कोड है, कोड खास तौर पे इस साइट के ऊपर, वो हमने यहाँ से निकालना है। गौर से देखिएगा, ड्रॉप डाउन का बटन है, यहाँ क्लिक करेंगे और नीचे आएंगे। अब देखिए आप देख सकते हैं ये साइज था जो हमने सेलेक्ट किया था, ओके, एक्टिव दिखा रहा है, अप्रूव हो चुका है। अब गेट कोड पर क्लिक करके हम यहाँ से वो कोड निकालकर अपने ब्लॉगर अकाउंट पर ले जाकर लगाएंगे। अब आप देखिएगा मैजिक। अब मैं थोड़ा सा और नीचे आऊंगा, आप देख सकते हैं दोस्तों ये वो कोड है, ठीक है। मैं इसको यहाँ से बंद कर सकता हूँ, ये छोटी सी एक विंडो थी, आपको गाइड करना चाह रही थी। ये मैंने पूरा का पूरा कोड यहां से सेलेक्ट कर लेना है और इसको कॉपी कर लेना है और वापस से अपने ब्लॉगर अकाउंट पर चलना है। अब हम यहां पर वहीं पहुंच गए दोस्तों जहां पर मैंने आपको दिखाया था कि जो साइड बार राइट के अंदर बहुत सारे सेक्शंस थे हमने रिमूव किए थे, ठीक है। अब ये जो विज्ञापन है, ठीक है, ये हम यहां पर लगाएंगे ताकि आपके ब्लॉगर नए बने हुए अकाउंट पर दिखता है। ओके, तो जहां लिखा है ऐड गैजेट, यहां क्लिक करूंगा। अब ये एक छोटी सी विंडो खुलेगी जहां लिखा है एच टी एम एल जावास्क्रिप्ट, इस पर क्लिक करना है बहुत सारों में से। अब ये क्यों करना है मत सोचिए, मेरे स्टाफ ने पूरी रिसर्च करी है कई दिनों तक। ओके, तो यहां पर क्लिक कर दिया। उसके बाद ये विंडो खुलेगी जहां टाइटल लिखा है इसको छोड़ देंगे, जहां कंटेंट लिखा है यहां पर हम उस कोड को पेस्ट कर देंगे। पेस्ट हो गया और उसके बाद सेव नहीं करना है अभी, आपने आपका कर्सर आपको यहां ब्लिंक करता हुआ दिखेगा, आपने एक एंटर कर देना है, एक एंटर करना है, दो नहीं करने, एक एंटर करके दोबारा से इसी को पेस्ट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद एक एंटर और करना है और फिर से पेस्ट कर देना है। अब ये ऐसा इसलिए किया गया दोस्तों क्योंकि हमें इस साइज के एक नहीं तीन विज्ञापन चाहिए उस साइट से जो गूगल एडसेंस का कॉम्पिटिटर है, ठीक है। और हम अपने जो ब्लॉगर का जो नया बना हुआ अकाउंट है या आपका पुराना भी चल रहा है तो वहां पर हमें तीन विज्ञापन लगाने हैं, एक नहीं लगाना, इसलिए उस साइज के। अभी बहुत सारे साइजों के अलग अलग तरीके के विज्ञापन हम उस साइट से निकालकर इस ब्लॉगर अपने नए बने हुए अकाउंट पर डालेंगे, चिंता मत कीजिए, पहले ये साइज देख लीजिए और उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। अब हम इसी साइज वाले विज्ञापन को अपने इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में सबसे नीचे लगा देंगे, यानी इसको कहते हैं फुटर, सबसे नीचे वाले को, और एक होता है सबसे ऊपर जिसको कहते हैं हेडर, और बीच में आपका एक आर्टिकल आता है जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कैसे chat gpt से लिखकर 100% फ्री में कॉपीराइट फ्री निकाल कर लाना है और लगाना है, ठीक है। और उसके बाद उस आर्टिकल के अंदर भी आपको ये विज्ञापन डालना सिखाऊंगा ताकि आप हर तरीके से कमाई करें। जैसा दोस्तों आपको बताता चला रहा हूं, कोई भी व्यक्ति अगर आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर आएगा, कमाई करने की कोशिश करेगा, कहीं गलती से भी क्लिक कर गया या नहीं भी क्लिक किया तो भी वो एक विज्ञापन देख लेता है। ये जो नई साइट आई है जो ये गूगल एडसेंस को कंपटीशन देती है, इसका यही चमत्कार है, ठीक है। तो आपको ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने हैं, जो लोग पैसा कमाना चाहते हैं आपके ब्लॉगर अकाउंट पर आएंगे वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं क्लिक करेंगे या नहीं भी क्लिक करेंगे तो भी वो विज्ञापन देख लेंगे, आप कमाई कर लेंगे। यही चमत्कार है, यही मैं आपको शुरू से बताता चला रहा हूं और वही मैं आपको करके दिखा रहा हूं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इस ब्लॉगर के नए बने हुए अकाउंट में ऊपर और नीचे हेडर और फुटर पे भी यही वाला विज्ञापन साइज लगा देते हैं, फिर और लगाएंगे। उसके लिए मैं नीचे आ जाऊंगा। अब देखिए यहां पर तीन है सेक्शंस, ठीक है, एक दो तीन, इन तीनों में मैं वही वाला जो मैंने यहाँ लगाया है एक विज्ञापन, ठीक है, उसका कोड यहाँ पर भी लगा दूंगा। ऐड अ विजेट पर क्लिक करूंगा, दोबारा से एचटीएमएल पर क्लिक कर दूंगा और टाइटल छोड़ दूंगा, कंटेंट में क्लिक करके वही चीज पेस्ट कर दूंगा, एक बार करूंगा इस बार, ठीक है, और सेव पर क्लिक कर दूंगा, ये हो गया। इसी तरह से बाकी दो भी कर देता हूं। तो ठीक है दोस्तों, ये जो हमने एक साइज निकाला विज्ञापन का, इसके अंदर जितने भी विज्ञापन उस साइट पर आएंगे वो सारे के सारे यहां लग जाएंगे, ठीक है। अब हम एक और साइज का विज्ञापन लेने जाएंगे, उसका भी कोड निकालेंगे और वो भी अपने इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर डालेंगे। उसके लिए वापस उसी साइट पर जाऊंगा। अब मैं वापस वहीं पहुंच गया इसी साइट के ऊपर जिसका नाम है adsterra, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दूं, ये कोई पेड वीडियो नहीं है, इन्होंने मुझे पैसे नहीं दिए इस वीडियो को बनाने के लिए, समझ गए। अब देखिए मैं एक और साइज निकालूंगा, ये था पहला वाला, अब ये एक और निकालते हैं, ऐड कोड पर क्लिक करेंगे। अब देखिए पहले ये वाला साइज लिया था, ये निकाल कर ले गए थे, अब हम ये वाला साइज लेंगे, सात सौ अट्ठाईस इंटू नब्बे, यहाँ क्लिक करेंगे, नीचे आ जाएंगे, ऐड पर क्लिक कर देंगे, गॉट इट पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए जब भी आप कोई नया कोड निकालेंगे तो ये एक रिक्वेस्ट जाती है इस साइट के कस्टमर केयर को या किसी को भी, कोई ऑटोमेटेड कोई रोबोट है, और वो एक आधे मिनट के अंदर अप्रूवल दे देता है। जैसे ये एक आया था, इसी तरह से थोड़ी देर में आपको दूसरा भी दिखेगा यहीं पर, ठीक है। ये पहले वाला साइज था, अब उसके नीचे दूसरा साइज ऑटोमेटिकली अभी आएगा थोड़ी देर में। ऐसा करने के लिए आपको यही वाली साइट जो है एक बार रिफ्रेश कर लेनी है या रीलोड कर लेनी है। अब देखिए यहाँ पर जब भी आपको कोई कोई नया साइज चाहिए, कोई नया कोड चाहिए, तो रिफ्रेश करके यहाँ आ जाना है, ठीक है, और यहाँ पर क्लिक कर देना है और उसके बाद नीचे आके देख लेना, आ गया, पेंडिंग दिखा रहा है, लेकिन ये आ जाएगा आधे एक मिनट के अंदर। देखिए आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये साइज नया वाला आया है, ओके, और आगे आएंगे, देखिए एक्टिव हो गया है, गेट कोड पर क्लिक करेंगे और थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे। अब देखिए एक नया कोड आ गया, ये ये वाले साइज का कोड है, यानी इस साइट के ऊपर जो सैकड़ों हजारों पूरी दुनिया की कंपनियां इस साइज के विज्ञापन डालती हैं, ठीक है, ये उसका कोड है। ये भी हम अपने उस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर डालेंगे। ये मैंने कॉपी कर लिया, अब वापस ब्लॉगर अकाउंट पर गया। अब दोस्तों ये जो नया साइज है, नए साइज का विज्ञापन हमें चाहिए, ठीक है, ये हम अपने इस ब्लॉगर अकाउंट के सबसे ऊपर वाले हिस्से में, जिसको कहते हैं हेड सर, और उसके बाद नीचे भी लगाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले नीचे लगा के दिखा देता हूं। अब देखिए जहां लिखा है footer one add a gadget, इस बार यहां क्लिक करेंगे, दोबारा से एच टी एम एल जावास्क्रिप्ट, वही चीज, टाइटल छोड़ देंगे, कंटेंट की जगह उसको पेस्ट कर देंगे, जो नया कोड है सेव कर देंगे। अब देखिए लग गया, ये फुटर में लग गया, नहीं नीचे। अब मैं आपको दिखाता हूं कि आपका ये जो ब्लॉगर का नया अकाउंट है या पुराना अकाउंट है, इसमें ऊपर कैसे लगेगा। आ, सबसे ऊपर देखिए, सबसे ऊपर लिखा है, जहां लिखा है क्रॉस कॉलम, ये लिखा हुआ आएगा, ठीक है, और उसके बाद ऐड अ गैजेट, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ पर भी एच टी एम एल। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आपको ये पर्टिकुलर कोड आपके इस ब्लॉगर के अकाउंट के ऊपर हेडर पे लगाना है तो जो कोड है वो तो लगाना ही है, उसके साथ छोटी सी एक चार पांच शब्दों की या करेक्टर्स की एक कोडिंग भी करनी है, वो मैंने आपको यहाँ पर दिखानी है, सिखानी है, आपके स्क्रीन पर भी दिख रही है इस वक्त, ठीक है। फिलहाल मैं सबसे पहले तो वो कोडिंग आपको दिखा देता हूं क्या है। देखिए सबसे पहले आपने ये करेक्टर चूज कर लेना है अपने मोबाइल के या laptop के कीबोर्ड से, ठीक है। उसके बाद लिखना है बी फॉर बॉम्बे छोटा और आर भी छोटा, ठीक है, और उसके बाद ये वाला करेक्टर्स लगाना है, ठीक है। अब इसका क्या अर्थ है भूल जाइए, ये मेरे स्टाफ ने जो टेक्निकल लोग हैं निकाला है, ओके। और उसके बाद यहां आपने वो नए वाला कोड पेस्ट कर देना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब ऐसा इसलिए करना है ताकि ये दिखेगा आपके इस ब्लॉगर अकाउंट पर। और उसके बाद देखिए आपने ये जो नीचे सेव वाला बटन है इसको क्लिक करना है एक बार। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप जब भी कोई भी यहाँ पर कोड लेकर आएंगे, ठीक है, तो जिसने भी आपको कोड दिखाए हैं मैंने, जहां पर भी डालेंगे उसके बाद आपने ये सेव बटन पर जरूर क्लिक करना है, नहीं तो वो सेव नहीं होंगे। अब हम देखते हैं कि इस हमारे जो नया बना हुआ ब्लॉगर का अकाउंट है इसमें विज्ञापन देखने में कैसे लगेंगे। उसके लिए प्रीव्यू पर क्लिक कर दूंगा, व्यू ब्लॉग पर। अभी हमने कोई पोस्ट नहीं डाली है, वो भी डालना सिखाऊंगा आपको, चिंता मत कीजिए। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ विज्ञापन पहले से ही आ गए, यानी कि अभी कुछ डला भी नहीं है और ये जो साइट है नई, जो गूगल एडसेंस का कंपटीशन है, उसने विज्ञापन अभी से डाल दिए। गूगल एडसेंस तो हमें तरसा देता है विज्ञापन डालने के लिए। अब देखिए तीन वो वाले थे नीचे जो थोड़े से अलग साइज के थे, ये एक लंबे साइज वाला था, ये साइड में तीन मैंने आपको दिखाए थे। आप चाहें तो ये तीन की बजाय दस भी कर सकते थे, आपकी मर्जी है। और ये सबसे ऊपर वाला, ठीक है, ये आपने देख लिए थे। तो ये तीन विज्ञापन लग चुके हैं। अगर कोई भी व्यक्ति आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर आ जाता है जबकि कोई पोस्ट भी नहीं है और यहाँ पर क्लिक कर देता है तो आपके पैसे बन जाते हैं। मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि अगर कोई व्यक्ति सिर्फ आपकी इस पोस्ट पर आ जाता है और क्लिक भी नहीं करता है तो भी पैसे बन जाते हैं, ठीक है। और वो कैसे होगा वो भी देखेंगे अभी चल के आगे। अब यहाँ पर हम पोस्ट डालेंगे। अब दोस्तों मैं आपको ये दिखाता हूँ कि यहाँ पर पोस्ट कैसे डलेंगी और फ्री के अंदर डलेंगी। एक साइट हमें फ्री के अंदर देगी, दो मिनट के अंदर कॉपीराइट फ्री हर टॉपिक के, और जितने शब्दों में हम चाहेंगे उतने ही शब्दों में वो हम यहाँ लगाएंगे और उसके अंदर भी ऐसे विज्ञापन लगाएंगे, ठीक है। अब वो पोस्ट कहाँ डलेंगी ब्लॉगर के अकाउंट पर देख लीजिए। उसके लिए मैं ये जो विंडो अभी है खुली हुई आपके सामने ब्लॉगर की, इसे बंद करता हूँ सबसे पहले। ये यहाँ से बंद हो गई, ठीक है। अब मैं वापस ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर आ गया। अब यहाँ पर मैं सबसे ऊपर चला गया। अब न्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे। ये तो मैं अभी आपको दोस्तों सिर्फ आपकी बनी हुई नई ब्लॉगर पोस्ट का आपको प्रीव्यू कराने गया था, ठीक है। अब हम यहाँ पर पोस्ट डालेंगे न्यू पोस्ट पर क्लिक करके। अब देखिए यहाँ डलेगी वो पोस्ट, ठीक है। अब यहाँ से हम उसको चेंज भी कर सकते हैं, उसमें कलर डाल सकते हैं जो पोस्ट डलेगी, जो भी हम लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब मैं आपको उस साइट पर लेकर चलता हूँ जो 100% फ्री में आपको वर्ल्ड क्लास कॉपीराइट फ्री जितने भी शब्दों में आपको चाहिए पोस्ट आर्टिकल देंगे जो हर कोई पढ़ना चाहेगा, क्योंकि वो कमाई से रिलेटेड है दोस्तों। वो आप साइट आपको खोल के अब दोस्तों आपके सामने एक साइट खुली हुई है, ये आपके laptop mobile दोनों फोन पे चलती है। दुनिया के सबसे रईस व्यक्ति एलन मस्क की साइट है, ठीक है। इसमें कुछ पेड सेक्शन भी है, उसकी चिंता नहीं करनी है। मैं आपको सिर्फ फ्री वाले दिखाऊंगा। मैंने इस साइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। क्लिक करते ही आप laptop या डेस्कटॉप पे या मोबाइल पे खुल जाएगी। अब यहाँ पर हम इस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे दो मिनट के अंदर साइन अप पर क्लिक करके। आप देखिए थोड़ा सा नीचे आएंगे जहां लिखा है कंटिन्यू विद गूगल, यहाँ क्लिक करते ही ये वाली साइट भी दोस्तों आपको आपके मोबाइल फोन या laptop के उस सेक्शन में ले जाएगी जहां आपके सारे जीमेल आईडीज दिखते हैं। उनमें से एक पर क्लिक करके इसको रजिस्टर हो जाएगा। उसके बाद आपने जिस जीमेल आईडी से यहाँ रजिस्ट्रेशन किया है अभी, वो नाम आपको दिखेगा। जब आपने वो ईमेल आईडी बनाई थी तो किस नाम से बनाई थी, ठीक है। आप चाहें तो इसे अभी बदल सकते हैं, ठीक है, इसका कोई ज्यादा अर्थ नहीं है। कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब आपके पास एक ऑप्शन आएगा कि यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालें, उस पर ओटीपी आता है तो वही डालिएगा जो आपकी जेब में रहता है मोबाइल। मैंने एक डाल दिया। अब आप चाहें तो जो ओटीपी है व्हाट्सएप पे भी मंगा सकते हैं, एसएमएस पे भी मंगा सकते हैं। अगर आप यहाँ पर येस कर देंगे तो व्हाट्सएप पर आएगा, अगर नो कर देंगे तो एसएमएस से आएगा। तो मैं एसएमएस पर मंगाने के लिए नो कर देता हूँ, ठीक है। तो ये कह रहा है कि जी एसएमएस पे भेज दे, हाँ जी भेज दो। अब मेरे पास आ गया छह कैरेक्टर्स का, ठीक है, मैंने यहाँ डाल दिया। ओटीपी डालते ही कोई बटन नहीं दबाना, ऑटोमेटिकली ये वेरीफाई कर लेता है, बस काम खत्म हो गया। अब हम यहाँ से आप अपना एक world class copyright free article निकाल कर ले जाएंगे। जितने मर्जी शब्दों में उतने शब्दों में ये बना कर देगा। ये जो साइट है इसने पूरी दुनिया में धमाका मचा रखा है। गूगल जैसी एक जो बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, उसको इसने धक्का दे दिया, यानी इतनी जबरदस्त साइट है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने पैसा कमाने से रिलेटेड टॉपिक्स डाल डालकर आर्टिकल्स निकालने हैं जितने शब्दों में आप चाहें, और उसके बाद अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर डालने हैं और फिर इन आर्टिकल के अंदर भी वो विज्ञापन लगाने हैं जो वो एक नई साइट हमें लगा कर देती है, जो गूगल एडसेंस का कॉम्पिटिशन है, ठीक है, ताकि हर तरीके से हम कमाई करें, ठीक है। और मैं आपको एक जुगाड़ और भी बताऊंगा जिससे एक ऐसा विज्ञापन लग जाएगा आपके इस ब्लॉगर साइट के ऊपर, ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर, जिसमें अगर कोई व्यक्ति सिर्फ आपके उस ब्लॉगर अकाउंट पर पहुंच जाएगा, कहीं क्लिक नहीं भी करेगा तो भी विज्ञापन उसके हाथ से ऑटोमेटिकली क्लिक करवा लेगा वो, ठीक है। तो अब सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि यहाँ पर टॉपिक्स कौन से डालने चाहिए जो आपको सबसे ज्यादा अच्छे आर्टिकल निकाल के दे, ताकि सारी दुनिया से ट्रैफिक आपके नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर आए ही। और वो टॉपिक है दोस्तों आज की डेट में पैसा कैसे कमाएं, ठीक है, उससे रिलेटेड 400 टॉपिक मैंने एक साइट पर डाल दिए हैं। अब वहां से निकाल कर लाएंगे, यहाँ कॉपी पेस्ट कर देंगे और उसके बाद ये साइट हमें बना कर दे देगी, फिर हम ब्लॉगर पे लगा देंगे। चलिए एक साइट पर लेकर चलता हूं जहां मैंने टॉपिक आपके लिए डलवाए हैं। अब दोस्तों ये वो साइट है, मेरी साइट है, इसका नाम है एजुफ्रीबी डॉट कॉम, ठीक है। मैंने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, क्लिक करते ऐसे खुल जाएगी। फ्रीबी पर आ जाएंगे और यहाँ पर नीचे आएंगे, देखिए जहां लिखा है free SEO titles for bloggers, ठीक है, यानी ये इस तरह के टाइटल्स हैं जो SEO फ्रेंडली हैं, यानी कि गूगल सर्च में सबसे ऊपर आते हैं और फ्री में मैंने आपके लिए निकाल कर रखे हैं ब्लॉगर के लिए, ठीक है। विज्ञापन आएगा, इसे बंद कर देना। तो बस ऐसा करते ही देखिए 400-500 के करीब जो मैंने आपके लिए टॉपिक्स निकाल के रखे हैं वो खुल जाएंगे, ठीक है। Ten proven ways to earn money online, ठीक है। इसी तरह के शब्द गूगल में लोग लिखते हैं पूरी दुनिया के अंदर, 200 से ज़्यादा मुल्कों के अंदर जो पैसा कमाना चाहते हैं। हर व्यक्ति पैसा कमाना चाहता है, जिसके पास पैसे नहीं है वो भी कमाना चाहता है, जिसके पास बहुत सारे हैं वो भी कमाना चाहता है, ठीक है। तो वो इसी तरीके से लिखते हैं। हर तरीके का जो टॉपिक है यहाँ पर जो मैंने आपके लिए निकलवा कर रखा है वो पैसा कमाने से रिलेटेड है दोस्तों। ये एक पेज है, इस तरह के बहुत सारे पेज हैं, मैं आपको दसवें पेज पर भी ले जाकर दिखा देता हूं। ओके, आप देखेंगे यहां पर भी कमाई से रिलेटेड ही है, ठीक है। अब हम जब भी इनमें से कोई भी एक टॉपिक यहां से कॉपी कर लेंगे ऐसे करके, ये अपोस्ट्रोफिस के साथ कॉपी करना होता है, आप देख रहे हैं, और उसको ले जाकर हम वहां पर chat gpt पर डालेंगे तो वो इसी टॉपिक से रिलेटेड हमें एक आर्टिकल यूनिक लिख कर दे देगी जो कॉपीराइट फ्री होगा, ठीक है। तो मैं अभी फिलहाल फर्स्ट पेज पे चलकर वहां से एक टॉपिक निकालकर वहां ले जाकर chat gpt पर आपको एक आर्टिकल लिखकर दिखा देता हूं और फिर उसके बाद ब्लॉगर पे जाकर लगा देंगे। तो मैंने देखिए एक ये ले लिया और इसको इस तरह से कॉपी कर लिया, देखिए अपोस्ट्रोफिस के साथ किया और उसके बाद मैं chat gpt पे जाऊंगा, यहां आ जाऊंगा। देखिए जहां पर ये सर्च बार है, यहां पर पेस्ट करने से पहले हमें कुछ लिखना है। देखिए मैंने लिखा राइट कंप्लीट आर्टिकल ऑन, यानी ये जो एलन मस्क की साइट है इसे अगर आपने कमांड ठीक नहीं दी तो ये अच्छा आर्टिकल नहीं लिखती है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद एक स्पेस देना है ये लिखने के बाद, और जो कॉपी किया है वो यहाँ पेस्ट कर देना है। अभी भी खत्म नहीं हुआ, अब आगे क्या लिखना है वो भी देख लीजिए। एक स्पेस देना है और लिखना है, यानी मैंने लिखा कि हमें with title in British English, यानी कि ब्रिटिश इंग्लिश जो सबसे अच्छी इंग्लिश मानी जाती है, ठीक है, क्योंकि ये जो इंग्लिश भाषा का आविष्कार है ये इंग्लैंड में हुआ है, तो वही सबसे अच्छी होगी और टाइटल के साथ हमें मिलेगा। बस ये लिख देना है और उसके बाद आपने इसको कमांड दे देनी है एंटर करके या यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब ये लिखना शुरू कर देगा। सबसे पहले देखिए टाइटल देगा, सबसे ऊपर टाइटल आ गया, ओके, और उसके बाद ये इसके उससे रिलेटेड आर्टिकल लिखना शुरू कर देगा। आप चाहें तो इसके अंदर इसको ये भी कमांड दे सकते हैं कि कितने शब्दों में लिखना है, उसमें कुछ खास नहीं करना होता, बस ये लिख देना है with title in British English in 500 words, in 1000 words, in 5000 words, वो आपने दे देना है, ठीक है। फिलहाल मैंने वो नहीं दिया कमांड। अब आप देख सकते हैं ये लिखना शुरू हो गया। एक मिनट के अंदर इसने इतना सारा लिख दिया। ये सिर्फ आपके लिए लिखेगा। अगर कोई भी व्यक्ति यही वाला टाइटल इस पर्टिकुलर साइट के अंदर chat gpt के अंदर 1000 बार भी डालेगा तो ये chat gpt साइट हर बार इसी टाइटल के ऊपर यूनिक कॉपीराइट फ्री आर्टिकल लिखेगी, यानी हर आर्टिकल पहले वाले से अलग होगा, चाहे टाइटल एक ही है, समझ गए। तो ये कमाल है इस साइट का, फ्री का है अभी तक तो, तो इसका फायदा उठा लो। तो ये लिखती जा रही है, कुछ टाइम के बाद ये लिखना खत्म कर देगा। ये लिखा गया दोस्तों, एक मिनट ही लगा है, ठीक है, और ये इसने इतना बड़ा आर्टिकल लिख दिया है, ओके। अब इसको कॉपी करने का तरीका क्या है कि नीचे से कॉपी करेंगे, ऊपर से करते हैं तो ठीक नहीं होता, ये हमने देखा है। लेकिन उससे पहले हम इसका जो टाइटल है वो कॉपी कर लेंगे। देखिए पहला वाला टाइटल है, इसको यहाँ से पहले कॉपी करा, टाइटल को छोड़ देंगे, सिर्फ टाइटल कॉपी करा और इसको यहाँ से कंट्रोल सी कर लिया। अब मैं दोबारा अपने ब्लॉगर अकाउंट पे चला गया और सबसे ऊपर जहां टाइटल लिखा हुआ यहाँ डाल दिया, तो टाइटल डल गया। अब मैं जो लिखा हुआ आर्टिकल है वो लेकर आता हूँ वहीं से, ठीक है। ये नीचे लिखा हुआ आर्टिकल है, इसका जो कॉपी करने का तरीका नीचे से है, ऊपर से कॉपी करते हैं यहाँ से तो ठीक तरह से नहीं होता है, ठीक है, नीचे से करेंगे, हो गया। और मैं वापस ले आऊंगा ब्लॉगर के अकाउंट पर और यहाँ डाल दूंगा इस बार, ये डल गया। अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो लिखा हुआ आर्टिकल है इसके पीछे कुछ बैकग्राउंड है, ठीक है, ये हमने हटाना है और इसको सुंदर बनाना है, ओके। और इसके बीच में फिर हमने विज्ञापन लगाने हैं, ठीक है, वो देखेंगे कैसे। सबसे पहले हमने इसको दोबारा से सिलेक्ट कर लेना है, ये सारा सिलेक्ट हो गया। अब ये तीन डॉट्स जहां लिखे हैं यहाँ, यहाँ जाऊंगा और सबसे लास्ट वाला जो ये वाला बटन है क्लियर फॉर्मेटिंग, यहाँ क्लिक करूंगा तो देखिए अब वो जो बैकग्राउंड था हट गया। अब मैं इसका साइज चेंज करूंगा और इसमें एडिशंस करूंगा, इसको सुंदर बनाऊंगा, एक बार फिर से सिलेक्ट कर लूंगा। अब देखिए ये यहाँ से हम इसको साइज चेंज कर सकते हैं, जहां लिखा है फॉन्ट साइज नॉर्मल, बड़ा, स्मॉल, ठीक है, तो मैंने मीडियम कर दिया। अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जितना भी हमने ये आर्टिकल लिखा है इसके अंदर कुछ स्टेप्स इसी तरह से लिखता है chat gpt, ठीक है। तो ये जो मेन स्टेप्स हैं इनको आप हाईलाइट कर सकते हैं, ओके। तो मैं सबको बोल्ड कर देता हूं। अब यहां पर हम इस आर्टिकल के अंदर एक ब्रेकर लगाएंगे। ब्रेकर का मतलब दोस्तों ये होता है कि आपने अपने इस आर्टिकल को इस तरह से सुंदर बनाना है, इस तरह से बनाना है कि कोई व्यक्ति शुरू की चार पांच लाइनें पढ़ ले, इस chat gpt ने यह आर्टिकल इस तरीके से लिखा है इसके ऊपर कि स्टेप बाय स्टेप गाइड दे रहा है ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं। ये पढ़कर कोई भी व्यक्ति इसको पढ़ेगा और चार लाइनें पढ़ने के बाद उसकी इच्छा होगी कि वो और ज्यादा पढ़े और उसी ब्रेकर के अंदर ही विज्ञापन भी दिख जाएगा उसको, ठीक है, हम वहीं उससे क्लिक करवा लेंगे, ओके। तो अब वो यहाँ ब्रेकर लगाना है, वो कैसे लगता है देख लीजिए। सबसे पहले जहां लगाना है वो सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। तो मैंने लेट से डिसाइड किया यहां लगाना है, यानी इतना पढ़ने के बाद उसे एक जगह क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद बाकी का पढ़ पाएगा, ठीक है। तो मैंने यहां लगा दिया ब्रेकर, यहां क्लिक कर दिया।
अब आप देखेंगे आपके यहाँ ऊपर यहाँ तीन डॉट पर क्लिक करने से ये ऑप्शंस खुले थे, ये वाले पर आपने क्लिक करना है। इसको बोलते हैं इंसर्ट जंप ब्रेक। यहाँ क्लिक कर दिया तो ये लग गया। इस तरह से नहीं दिखेगा, अलग तरह से दिखेगा, मैं आपको दिखाऊंगा जब वो रेडी हो जाएगा। अभी तो ये बना रहा है। अब हमारा ये पोस्ट बन गया। ओके, हम चाहे तो इसको और भी सुंदर बना सकते हैं, इनके रंग बदल सकते हैं। यहाँ पर सारे ऑप्शन हैं, ये आपको छोटी छोटी चीजें आती होंगी। अभी फिलहाल मैं आपको अपने इस आर्टिकल के अंदर भी विज्ञापन कैसे डालने हैं वो दिखाता हूँ। अब देखिए उसके लिए सबसे लेफ्ट में जहाँ ये पेन का बटन है क्लिक करूंगा, जहां लिखा है एचटीएमएल व्यू, यहाँ क्लिक करूंगा। अब ये बेसिकली जो हमारा ये आर्टिकल बना है दोस्तों उसका एचटीएमएल व्यू है, ठीक है। अब ये एचटीएमएल व्यू क्या होता है ये मत सोचिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ओके, चाहे आप आठवीं पास हैं, मैं आज आपको ब्लॉगर से पहले दिन से कमाई शुरू करवा रहा हूं, ठीक है। इतनी आसान कर दिया मैंने सब कुछ कि अगर आप आठवीं पास भी हैं तो भी समझ जाएंगे। अब दोस्तों हमने जो भी आर्टिकल लिखा है, लिखवाया है chat gpt से, ये उसका एचटीएमएल व्यू जैसे थोड़ी देर पहले बताया था। अब यहां पर बीच में जो विज्ञापन लगने हैं वो वहां नहीं लग सकते हैं, वो इस एचटीएमएल फॉर्मेट के अंदर ही कहीं लगते हैं। और वो कहां लगते हैं वो हमने देख लेना है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर स्टेप्स लिखे हैं, आप देख रहे हैं स्टेप टू है, फिर कहीं देखेंगे तो स्टेप थ्री भी दिखेगा आपको, फोर भी दिखेगा, फाइव भी दिखेगा। अब हमें यहाँ पर विज्ञापन कैसे लगाने हैं, जो बाकी आपको कोडिंग दिख रही है ये सोचकर देखकर परेशान नहीं होना है, इसको बदल नहीं देना है गलती से भी कहीं क्लिक करके, ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूं उसी तरह से करना है और आपके विज्ञापन आपके आर्टिकल में भी लगेंगे। जिस व्यक्ति ने कमाई करनी है इस टाइटल के जरिए घर बैठ के पूरी दुनिया के दो सौ मुल्कों में, वो आपके इस विज्ञापन को पढ़ेगा, आर्टिकल को पढ़ेगा और जो विज्ञापन है वो देखेगा ऑटोमेटिकली और आप पैसा कमाएंगे। अब सबसे पहले हम इसमें स्पेस बनाएंगे कि विज्ञापन कहां डालना है। अगर सबसे ऊपर टॉप पर डालना है तो देखिए जहां आपको ये दिख रहा है, यहां पर एक बार आपने क्लिक करके आपका कर्सर जब ब्लिंक होने लग जाए तो यहां हो गया, ठीक है। अब मैं एंटर करके यहां इसको नीचे कर दूंगा। अब देखिए नीचे आ गया, अब ऊपर स्पेस बन गया, अब मैं यहां आ गया। हाँ, अब मैं एक बार और एंटर कर दूंगा। अब देखिए मेरे पास एक, दो और ये तीन नंबर पर आ गया ये आर्टिकल। अब यहां पर हम विज्ञापन लगा देंगे एक और दो। अब स्पेस एक ही बार बनाएंगे हम, ठीक है। अब बीच में भी कहां विज्ञापन लगाने हैं वो भी आप देख लीजिए, वो आप डिसाइड कर सकते हैं। मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं। अब देखिए जहां पर स्टेप्स है ना, ये आपको ज्यादातर आर्टिकल्स जो ये लिख कर देता है chat gpt, इसमें स्टेप्स जरूर होते हैं, ठीक है। अब जैसे स्टेप वन है, किसी ने पहला स्टेप पढ़ लिया और उसके बाद जब दूसरे स्टेप पर जाएगा तो उससे पहले हम इसको यहां पर विज्ञापन लगा सकते हैं, स्टेप टू से पहले। देख सकते हैं स्टेप टू शुरू हो रहा है, यहां पर क्लिक कर देंगे, ठीक है, और उसके बाद फिर एंटर कर देंगे, दो बार करेंगे। इसी तरह से मैं और भी स्पेस यहां पर बना लेता हूं स्टेप स्टेप्स पर। तो मैंने देखिए इतने सारे अलग अलग लोकेशंस बना दिए विज्ञापन डालने की, ठीक है। अब मैं वापस से adsterra साइट पर जाऊंगा और वहां से कोड लेकर आऊंगा, और जैसे मैंने पहले आपको दिखाया था कि ब्लॉगर अकाउंट में कैसे कोड लगाकर हमें वो विज्ञापन लाने हैं, उसी तरह से यहाँ पर लगाऊंगा, ठीक है। अब मैं उसी साइट पर चलूंगा। अब मैं वापस आ गया adsterra साइट पर। अब मैं देखिए जहां लिखा है ऐड कोड, यहां क्लिक कर दूंगा। सबसे पहले मैं लूंगा पॉपंडर, ठीक है। ये एक और स्टाइल है विज्ञापन का, एक ये था, एक ये था, ठीक है। अब ये भी है, क्यों छोड़ें यार, सारी लगा देते हैं। अब ये पॉपंडर पर आ गया, ये भी सीख लो। अब मैं नीचे आ गया और ऐड कर दिया। अब ये क्या होता है दिखेगा आपको, गॉट it पर क्लिक कर दिया। उसी तरह से थोड़ी देर में आएगा। आपने क्या करना है कि यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है या यहाँ पर रिफ्रेश करते रहना है, ठीक है। अब हम इसको रिफ्रेश कर देंगे। अब देखिए पॉपंडर भी आ गया, <laughs> ठीक है। अब ये एक्टिव दिखा रहा है। अब गेट कोड पर क्लिक करेंगे और नीचे आएंगे तो ये कोड है, इसका छोटा सा है, ठीक है। इसको यहां से ले लेंगे हम कॉपी और वापस हम अपने ब्लॉगर अकाउंट पर जाएंगे।
और यहाँ पर हम पहले तो एक नंबर में लगा देंगे इसको, यहाँ क्लिक करके पेस्ट कर देंगे, आ गया। अब ये जो स्टार्टिंग के दो हैं ये आपने जरूर लगाने हैं दोस्तों, क्योंकि ये सबसे ज्यादा आपको पैसा इन्हीं से देती है ये साइट जहां से मैं निकाल कर लेकर आया हूं, जैसे गूगल एडसेंस है, ठीक है। अब दो नंबर पे मैं आपको दूसरा कोड लगाकर दिखाऊंगा, वो एक और विज्ञापन होगा, ठीक है। अब मैं दोबारा से Adsterra पे जाऊंगा, दोबारा से मैं ऐड कोड पर क्लिक कर दूंगा, इस बार एक और स्टाइल निकाल लेते हैं। देखिए सोशल बार, यहाँ क्लिक कर देंगे, फिर से ऐड पे गॉट इट, और फिर यहाँ पे हम वेट करेंगे यहाँ से रिफ्रेश कर करके कि ये कब आता है। अभी पेंडिंग दिखा रहा है, अभी आएगा, बस रिफ्रेश करते रहो ऊपर से। अब देखिए ये भी एक्टिव हो गया, सोशल बार भी गेट कोड पर क्लिक करेंगे और ये नीचे इसका कोड भी आ गया, इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे, वापस से अपने गूगल अकाउंट पर जाएंगे और ये दो नंबर जो है अब यहाँ पर हम ये लगा देंगे। अब यहाँ पर जहाँ चार नंबर लिखा है यहाँ पर भी अगला जो हमें विज्ञापन लगाना है वो पहले से हमारा Adsterra पे बना हुआ है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, वो हमने ले लेना है, वो हमने ये वाला ले लेना है, ये वाला साइज, ठीक है, यहाँ के लिए बेटर रहेगा। ये आप थोड़े से एक्सपेरिमेंट्स करेंगे आप सीख जाएंगे दोस्तों, ठीक है। अब मैं यहाँ ले जाकर इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये थोड़ा सा ऐसे लंबा सा आएगा, ऐसे करके, ऐसे यहाँ से यहाँ तक, या उस तरह सुंदर लगेगा। अब देखना आप कैसा लगता है, ठीक है। अब मैं और आ गया नीचे, अब मैं यही वाला जो कोड है जो लंबा सा यहाँ पे रखा रहता है आयतकार, उसको मैं यहाँ सत्रह नंबर पे लगा दूंगा। ये नंबर आपको अलग अलग आएंगे दोस्तों, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। और आप इनको कहीं भी लगा सकते हैं, ये तो मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूं, आप ऊपर नीचे जहां मर्जी ठोक दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं एक और ऐड लगा देता हूं, उसके लिए वापस जाऊंगा। अब मैं दोबारा से ऐड कोड पर जाकर और भी कोई साइज लगा देता हूं, यार क्यों छोड़े हम, ये वाला एक और है नेटिव बैनर, ठीक है, इसको भी लगा लेते हैं। वही आप सारे लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है, तरीका वही है। ओके, अब मैं यहाँ पर इसको रिफ्रेश करके देखता हूँ ये कब ऐड होता है। हो गया, ठीक है। इसका भी गेट कोड कर लिया, नेटिव बैनर का अब ये आ गया, इसको भी कॉपी यहाँ से कर लिया। अब दोबारा से अपने ब्लॉगर के अकाउंट पर गया, अब ये भी कहीं ठोक देता हूँ, ये चलो पंद्रह नंबर पे लगा देते हैं, कहीं पे भी लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा मत सोचना, विज्ञापन ही तो है। जो लोग फ्री के अंदर आपका आर्टिकल पढ़ने आए हैं पैसा कमाने का, वो विज्ञापन तो देखेंगे ना। तो अब हमारी इस आर्टिकल के अंदर भी ये विज्ञापन डाल दिया, आप चाहे तो और भी डाल देना, लेकिन बहुत ज्यादा मत भर देना, ठीक है। अब हम इसको देखते हैं कि ये देखने में कैसा लगेगा। अब हम इसको पब्लिश कर देते हैं, पब्लिश पोस्ट कंफर्म। तो ये एक हमारी पोस्ट आ गई, इसके अंदर बहुत सारे विज्ञापन है, मैं खोल के दिखाऊंगा। ये पहली है क्योंकि नया बना अकाउंट है, ऐसे अगर आप सौ बना देंगे तो सौ दिखेंगे। मैंने आपको जो मेरी साइट है उसके ऊपर चार सौ से ज्यादा टॉपिक्स दे रखे हैं, देखिए मेरी साइट है, ओके। आप रोज दस बीस निकाल लो यहाँ से आके इस साइट के ऊपर एजुफ्रीबी से, और उसके बाद आप chat gpt से लिख लो, ये वाली जो है जैसे लिखी है, और उसके बाद यहाँ आके विज्ञापन निकाल लो और ये ब्लॉग पोस्ट पर डाल दो। ये पहले डल गई, ठीक है। अब ये देखो कैसी दिखती है, देख लो। सबसे लेफ्ट में बार है, नीचे आएंगे जहां लिखा है व्यू ब्लॉग, क्लिक करेंगे। अब ये एक और विज्ञापन डला है, जब तक कोई व्यक्ति इस पर क्लिक नहीं करेगा, चाहे इंस्टॉल ना भी करे, लेटर कर दे, ठीक है, लेकिन आपका जो ये विज्ञापन है जिसने भी देख लिया, ठीक है, आपके पैसे बनवा दिए उसने। क्योंकि देखिए ये सारा पीछे से ये ब्लर हो गया, <laughs> ठीक है। तो मैं लेटर या ये कट पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये विज्ञापन डलने शुरू हो चुके हैं, आपके पैसे बनने शुरू हो गए। आपको गूगल एडसेंस की तरह कोई वो नहीं है कि इतने घंटे, इतने दिन, इतने महीने और ये हम इसको रिव्यू करेंगे जी फलाना ढमकाना, कुछ नहीं। अब देखिए बीच बीच में विज्ञापन दिखाई जा रहा है, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पर लेटर भी कर सकते हैं, ठीक है। अब जितनी बार भी ये विज्ञापन दिखेगा किसी भी व्यक्ति को जो इस साइट पर आएगा आपकी, जो फ्री में बनाई है ब्लॉगर के अकाउंट ने, अब आप देखेंगे सबसे ऊपर एक विज्ञापन डाला हुआ, इसके भी पैसे हैं, ठीक है। और ये आपका आर्टिकल है, ठीक है, ये इसका टाइटल था और देखिए एक और विज्ञापन आ गया, मैं यहाँ से इसको बंद कर दिया। देखिए कितनी बड़ी बड़ी कंपनियों के विज्ञापन है। ये जो नया आपका ब्लॉगर का बना हुआ अकाउंट है, ये ऑटोमेटिकली adsterra साइट ये विज्ञापन लगा रही है। देखिए साइड में कितने सारे विज्ञापन है, बड़ी बड़ी कंपनियों के विज्ञापन है दोस्तों, ये सब लग गए। और अगर कोई व्यक्ति इन पर क्लिक करके चला जाएगा तो आप कमाई करेंगे। देखिए एक और विज्ञापन आ गया, मैंने क्लिक कर दिया। कहने का मतलब यह है कि बिना कुछ करे ही ये जो adsterra साइट है ये आप के इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट के ऊपर विज्ञापन डाल रही है, फेंक रही है। आपने अब आप देखेंगे इस आर्टिकल के अंदर हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और अगर किसी को ज्यादा पढ़ना है यहाँ से तो रीड मोर पर क्लिक करेगा तो ये फिर विज्ञापन दिखाएगा, ये आपको कहीं और ले जाएगा या उस व्यक्ति को कहीं और ले जाएगा, ओके। और ये जब व्यक्ति यहाँ पहुंचेगा तो ये कुछ ना कुछ करेगा, ठीक है, और आपके पैसे बन जाएंगे, ठीक है। अब मैं दोबारा से आपको उसी ब्लॉगर अकाउंट पर लेकर चलता हूँ। देखिए यहाँ से क्लिक करके गया था मैं, तो अब देखेंगे कि यहाँ पर ये जो दोबारा से मैं रीड मोर पर क्लिक करूंगा, अब दोबारा से इस बार ये हमें फिर से विज्ञापन पर लेके, यानी ये इसने विज्ञापन भर दिए adsterra ने। गूगल एडसेंस की तरह नहीं है कि कंजूसी में एक आधा विज्ञापन यहां वहां दिखा रहा है, इसने आपके नए बने हुए ब्लॉगर के अकाउंट पर बनते ही पांच मिनट के अंदर विज्ञापनों की बारिश कर दी बड़ी बड़ी कंपनियों के, मल्टीनेशनल कंपनी, भारत की बड़ी बड़ी कंपनियां। अब आप कमाई शुरू कर दो, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अभी तक की जो गूगल एडसेंस की मोनोपोली थी खत्म हो गई, ठीक है। तो अब मैं आपको ये भी दिखा दूं कि और भी विज्ञापन जब भी कोई रीड मोर पर क्लिक करेगा तो ये दस बारह बार तो उसको विज्ञापन दिखाएगा ही, और उसके बाद वो उसको बाकी का खोलकर दिखाने देगा। अब मैं एक बार फिर क्लिक करके देता हूं, यानी कि ये मेरे नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पे जब मैंने रीड मोर पर क्लिक करने गया तो इसने मुझे दस विज्ञापन दिखाए, दस जगह ले गया, मतलब कहां कहां घुमा दिया इसने। इसी तरह से अगर कोई भी व्यक्ति आपके इस नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर आएगा तो वो भी इसी तरह से घूमेगा, और जब भी घूमेगा तो वो विज्ञापन देखेगा। जब विज्ञापन देखेगा, क्यों? क्योंकि आपको उसको आपका आर्टिकल पढ़ना ही है उस व्यक्ति को, चाहे वो किसी भी देश में हो, ठीक है, क्योंकि वो कमाई करना चाहता है ऑनलाइन, ठीक है, इसलिए वो पढ़ेगा, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब देखिए कितने सारे विज्ञापन है, ये एक और विज्ञापन है, ये एक और है, और नीचे भी बहुत सारे हैं भरे हुए हैं और आते ही रहते हैं। यानी इस एक छोटे से आपके फ्री के बने हुए आर्टिकल के अंदर इस adsterra नाम की साइट ने दर्जनों विज्ञापन डाल दिए हैं। अब अगर आपके इसी तरह के दर्जनों आर्टिकल हैं ब्लॉगर के ऊपर, तो इस adsterra के जरिए हर आर्टिकल के ऊपर ऐसे हजारों आपके विज्ञापन डले हुए हैं, तो आपकी कमाई कितनी होगी सोचिए। अभी आपके पास कैसे आएगी ये देख लीजिए। उससे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूं कि ये जो adsterra साइट है, ठीक है, ये देखिए आपके सामने खुली हुई है, इसकी एक रेफरल कमाई भी है। यानी आप ये विज्ञापन से जो कमाई करेंगे वो आपके पास कैसे भारत के एक छोटे से भी अगर आपका बैंक है कोई तो वहां कैसे जाएगी मैं भी दिखाऊंगा, ठीक है, मैं कुछ छोड़ता नहीं हूं, लेकिन एक रेफरल इनकम भी है वो भी देख लो। अब देखिए यहाँ पर लेफ्ट में जहां रेफरल लिखा है क्लिक करूंगा, देखिए लिखा है invite link, refer new publishers to Adsterra network and earn five percent of their revenue life time. कहने का मतलब ये है कि यहां से आपका एक रेफरल लिंक निकल आएगा, उसके बाद आप दूसरे लोगों को कहो भैया आपके इस रेफरल लिंक से इस साइट के ऊपर आ जाए और वही सारा प्रोसेस करे जो भी मैंने आपको करके दिखाया है, और उसके बाद यहां से वो जितने भी विज्ञापन निकाल कर अपने ब्लॉगर अकाउंट पर लेकर जाएगा और वहां पर लगाएगा, तो आप उसकी कमाई का पांच परसेंट सारी उम्र कमाएंगे, ठीक है। और जनरेट इनवाइट पर क्लिक करके ये आपका निकल आया। तो एक तो ये हो गया, ठीक है। अब आप कहें यार हम किसको भेजेंगे यार, पता नहीं कोई हमारे इस लिंक के जरिए जाएगा कि नहीं, कोई चिंता वाली बात नहीं है। आपका ये जो लिंक है जिससे कोई विज्ञापन बनाकर adsterra साइट पर अपना रजिस्ट्रेशन करके वो भी कमाई कर सकता है, इसका भी एक विज्ञापन या बैनर बन जाएगा। और ये भी आप अपने ब्लॉगर अकाउंट पर लगा लो, वहीं पे जाकर ठोक दो। और वो अगर कोई वहां से वो अगर सपोज आपके इस अकाउंट पर आता है, वो देखता है यार ये ब्लॉगर का अकाउंट है, इसके ऊपर तो यार एड्स की भरमार है, ये बंदा तो नोट छाप रहा है, यानी आप, ठीक है, क्योंकि आपका ही तो बनेगा, तो वो कहेगा यार ये कैसे आ रहा है, ठीक है, तो वो जो ये कैसे आ रहा है यही इसी का बैनर बनाकर उसको दे दो, भाई ऐसे आ रहा है मेरे पास, यहां पर लगा दो साइड में, ठीक है, तू भी कर ले, ओके। वो कैसे बनेगा, देखिए यहाँ लिखा है चूज ए बैनर, पीएनजी को छोड़ देंगे, यहाँ पर ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर बहुत सारे साइजेस हैं, कौन सा ठीक रहेगा बेस्ट मैं आपको बता देता हूँ। नीचे आ जाएंगे तीन सौ बाई दो सौ पचास, ये बेस्ट है, ठीक है। अब ये देखिए ये इस तरह का बैनर है और ये वो कोड है, ये कोड ले जाकर आप अपने ब्लॉगर के अकाउंट पे कहीं पे भी ठोक दोगे तो यही बैनर दिखेगा अगले को, और फिर वो यहाँ से क्लिक करके, कहने का मतलब ये है कि ये जो आपका अकाउंट है ब्लॉगर का, चाहे कुछ भी है, इस पर ट्रैफिक आ रहा है ये वाले आर्टिकल के चक्कर में लोग पैसे कमाना चाह रहे हैं, ठीक है, और जब वो लोग आएंगे तो वो ये भी देख लेंगे। तो आप उसी तरह से लगा देंगे जैसे मैंने आपको बाकी कोड लगाना आपके नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में सिखाया है, ठीक है। तो ये भी कमाई है। अब आपको ये कैसे पता चलेगा कि आपकी कमाई कितनी हो गई यार, आपका ये जो नया बना हुआ ब्लॉगर अकाउंट है इसके ऊपर इतने सारे विज्ञापन जो लगे हैं इस साइट के, ठीक है, कमाई कहाँ दिखेगी, ठीक है, चलिए वो दिखाता हूँ, वो इस साइट पर ही दिखेगी adsterra पे। देखिए लेफ्ट में जहां लिखा हुआ है स्टैटिस्टिक्स, यहाँ क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों सिर्फ पांच मिनट पहले ब्लॉगर का अकाउंट डाला है और उसमें कुछ विज्ञापन थे जो मैंने आपको एक्सपेरिमेंट करने के लिए दो चार शायद क्लिक कर दिए गलती से। अब यहाँ पर कमाई शुरू हो गई। देखिए बहुत छोटी सी कमाई है, लेकिन आप सोचिए जब आप इसी तरह के एक नहीं दर्जनों सैकड़ों इसी तरह के आर्टिकल्स लिखकर अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट पर डाल देंगे, मैंने आपको सब तरीका बताया है, तो उसके बाद फिर आपको ये स्टैटिस्टिक्स में यहाँ कितना ज्यादा पैसा दिखेगा। कहने का मतलब ये है चाहे कुछ पैसे ही हों लेकिन आने शुरू हो गए, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि पैसा आपको कैसे मिलता है, ठीक है। उसके लिए मैं आपको दिखाता हूं पेमेंट पे ले जाके, पेमेंट्स पर क्लिक करूंगा, पैसा आपके पास कैसे पहुंचेगा भारत के किसी भी गांव कस्बे में या दुनिया के किसी भी हिस्से में आप रहते हो दोस्तों, आप आज के बताए मेरे तरीके से दुनिया के किसी भी हिस्से में बैठकर कमाई कर सकते हैं, ये सिर्फ भारत स्पेसिफिक नहीं है, ओके। अब देख सकते हैं यहाँ पर जो पैसा आपको ये भेजता है adsterra, हर महीने की एक या दो तारीख को भेज देता है और उसके बाद सोलह सत्रह को, यानी महीने में दो बार भेजता है, सुबह नौ बजे से लेकर शाम के छह बजे के बीच में। अब देखिए पेमेंट के बहुत सारे ऑप्शन है, सबसे बेस्ट पेपाल रहता है। अगर आप सीधे बैंक में चाहते हैं अपने भारत में या दुनिया के किसी भी हिस्से में, चाहे आप भारत के किसी भी गांव कस्बे में रहते हो, आप चाहते हैं कि आपका चाहे सरकारी प्राइवेट बैंक है वो भी यहाँ से वायर ट्रांसफर के जरिए हो सकता है, लेकिन जब हजार डॉलर हो जाएंगे तभी हो सकेगा। हजार डॉलर भी जल्दी हो जाते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा पेपाल, इसमें सौ डॉलर पर ही आप पैसा ले जा सकेंगे, ये काफी जल्दी हो जाता है, ठीक है। अब पेपाल का अकाउंट सिर्फ दो मिनट के अंदर बनता है और उससे आपकी एक जीमेल आईडी निकलती है, जीमेल आईडी के जरिए ही एक पेपाल का अकाउंट बनता है दो मिनट में मोबाइल फोन पे, ठीक है। मैंने कैसे बना सकते हैं अपना पेपाल का अकाउंट, इसके बारे में एक वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल रखी है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। दो मिनट में 100% फ्री में पेपाल का अकाउंट बना लेना, अपनी जीमेल आईडी बना लेना, और वो जो जीमेल आईडी है उसके जरिए आपका कोई भी भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट, चाहे वो किसी भी बैंक में हो, चाहे छोटे से एक कमरे के बैंक में हो, वो पेपाल नाम की ऐप से जुड़ जाता है। ये एक पेमेंट गेटवे है, ठीक है। तो आपका बैंक अकाउंट पेपाल के जरिए इस साइट से जुड़ गया, ठीक है। और उसके बाद जो भी पैसा यहाँ पे कमाई हुई वो इस पेपाल पे आया, वहां से आपकी जीमेल आईडी के जरिए आपके बैंक अकाउंट में पहुंच गया। बहुत पैसा आता है, चिंता मत कीजिए। अब वो पेपाल की आईडी डलेगी कहाँ, इस साइट के ऊपर, ठीक है। सबसे लेफ्ट में जहाँ प्रोफाइल का बटन है, यहाँ क्लिक करेंगे। अब देखिए प्रोफाइल पर क्लिक करते ही ये एक पेज खुलेगा, सबसे नीचे आ जाएंगे, बाकी डिटेल्स आपको दिखेगी। यहाँ से कंट्री आपने अपनी चूज कर लेनी है, जिस भी आप कंट्री के अंदर रहते हैं। ओके, मैंने इंडिया चूज कर ली। उसके आगे आप देख सकते हैं लिखा हुआ करेंसी रिक्वायर्ड, ठीक है। तो इसके अंदर सेलेक्ट करेंसी पे क्लिक करेंगे और यहां पर हम यूएसडी चूज कर लेंगे। उसके बाद देखिए लिखा है प्रेफर्ड पेमेंट सिस्टम, ठीक है। इसके अंदर आपने पेपाल हाइपर वॉलेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद देखिए लिखा है अकाउंट टाइप, ठीक है, यहां पर आपने चूज करना है इंडिविजुअल। उसके बाद आप देखते हैं यहां पर सौ डॉलर लिखा हुआ है, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके नीचे आएंगे तो आपने अपना नाम डाल देना है, ठीक है। उसके नीचे आएंगे तो आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ उसी हिसाब से डाल देनी है जो आधार कार्ड के ऊपर है। नीचे आपने एड्रेस भर देना है, शहर डाल देना है, गांव कस्बे का नाम डाल देना है, अपने राज्य का नाम डाल देना है और अपने घर का पोस्टल कोड डाल देना है और उसके बाद सेव माई प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। एक बार फिर से सेव कर देना है, आपकी प्रोफाइल पूरी हो गई बस। तो जैसे ही आप ये प्रोफाइल अपडेट पर क्लिक कर देंगे, आपकी जो जीमेल आईडी है जो आपने यहाँ डाली है, जिस पर रजिस्टर किया, उस पर एक ओटीपी आएगा। वो हम अपनी जीमेल आईडी से लेकर आते हैं। मैं अपना जीमेल आईडी खोल के दिखा देता हूँ। अब देखिए आ रखा है और इसके अंदर आप देखेंगे जहाँ लिखा हुआ ये ओटीपी आपको दिख रहा है, ठीक है। ये आपने कॉपी कर लेना है और वापस से आपने अपने adsterra अकाउंट पर आ जाना है और सबसे नीचे आकर जहां लिखा है ये अपडेट स्ट्रिंग सेंड टू, ठीक है, यहां पर डाल देना है और फिर अपडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये छोटा सा पॉपअप आएगा जहां लिखा है हाइपर वॉलेट, यहां पर आपने अपनी एक पेपाल की जीमेल आईडी डाल देनी है। गौर से देखिएगा, यहीं पर आपकी पेपाल की जीमेल आईडी डलेगी और उसके बाद आपका ये जो adsterra पे बना हुआ नया अकाउंट है वो आपका जो भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट है उसके साथ अटैच हो जाएगा। ओके, तो दोस्तों आज मैंने आपको सिखा दिया कैसे सिर्फ दो मिनट में ब्लॉगर का एक नया अकाउंट बना लेना है अपने laptop या मोबाइल फोन के ऊपर, और उसके बाद एक नए जमाने की साइट से आपने विज्ञापन निकालकर थोक के भाव नए ब्लॉगर अकाउंट में लगा देने हैं। दो मिनट के अंदर वहां से पैसे बनने शुरू हो जाएंगे। मैंने आपको यह भी दिखा दिया कैसे पैसे इमीडिएटली आधे घंटे के अंदर बनने शुरू हो जाते हैं। फिर मैंने आपको यह भी दिखाया कि अपने नए बने हुए ब्लॉगर अकाउंट में डालने के लिए आपको सैकड़ों टॉपिक्स कैसे मिलेंगे जो SEO फ्रेंडली हैं और आजकल ट्रेंडिंग है, वो भी मैंने आपको दिखा दिया। फिर उनको निकाल कर टॉपिक्स के हिसाब से आपने आर्टिकल्स कैसे ऑटोमेटिकली कॉपीराइट फ्री लिखवा लेने हैं एक साइट पर जाके, ये भी दिखा दिया। और उसके बाद पैसा कैसे आपके भारतीय सेविंग अकाउंट में आएगा ये भी दिखा दिया। मेरा एक चैलेंज है दोस्तों, ब्लॉगर से पैसा कमाने का ऐसा तरीका आज से पहले किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर किसी भी वीडियो में नहीं बताया गया। इसका पूरा फायदा उठा लो इससे पहले कि इस पर भी रश आ जाए।
देखिए दोस्तों, मैंने आपको जो आज का तरीका ब्लॉगर से कमाई करने का सिखाया है बिल्कुल यूनिक तरीका है। ये जो गूगल एडसेंस की कॉम्पिटिटर कंपनी आई है, इसके पास आज की डेट में भर भर कर विज्ञापन है पूरी दुनिया की छोटी बड़ी कंपनियों के, ठीक है। तो जल्दी से अपना नया या पुराना अगर पहले से ब्लॉगर का अकाउंट बना हुआ है उसको उसी तरीके से सेट कर लो जैसा मैंने आज के वीडियो में आपको बताया है, और आज ही से कमाई शुरू कर दो।
इसके अलावा भी दोस्तों मैंने काफी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने बड़ी अनोखी जानकारियां दी हैं। अगर आप मेरे बाकी के वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने अपने सभी वीडियोस की दो प्लेलिस्ट बनाकर उनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। क्लिक करके मेरे बाकी के वीडियोस देख के उनसे भी फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मुझे पूरी उम्मीद आपको अच्छी लगी होगी। Thank you very much.